नमस्कार दोस्तों, मैं गौरव और आज हम देख रहे हैं Renault KiGER RXL variant देख रहे हो, second base variant manual transmission में B S six phase two के साथ 2024 के अंदर। ये आपका मोनोटोन है व्हाइट कलर के अंदर। छह लाख उनसठ हजार नौ सौ नब्बे एक्सशोरूम प्राइस आ जाते हैं इसके हरियाणा फरीदाबाद के अंदर। बाकी स्टेट वाइज प्राइस वेरी करते हैं, कौन सी स्टेट से आप बिलोंग करते हो, आपकी स्टेट के प्राइस भी हम आपको कमेंट बॉक्स में अवेलेबल करा देंगे। भाई इस सेगमेंट पे आके इतनी बड़ी गाड़ी मिल रही है हमें, इसमें हमें 205 एम एम का ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाता है, कॉम्पैक्ट एसयूवी सेगमेंट की गाड़ी है और ग्लोबल एंड कैप पे इसकी बिल्ड क्वालिटी ने 5 स्टार सेफ्टी रेटिंग अचीव करे हुए हैं। यहाँ से गाड़ी का साइड प्रोफाइल भी देख सकते हो। बाकी इस सेगमेंट पे छह लाख उनसठ हजार नौ सौ नब्बे एक्सशोरूम प्राइस के अंदर आप भी जानते हो हमें कौन सी गाड़ी मार्केट में मिल रही है। मैं किसी गाड़ी का नाम नहीं लेना चाहता, वहां आप एक ये गाड़ी भी देख सकते हो प्रॉपर साइज के साथ, 5 स्टार सेफ्टी बिल्ड रेटिंग के साथ, बिल्ड क्वालिटी सेफ्टी रेटिंग के साथ देख सकते हो और गाड़ी आपके सामने है। बाकी फीचर्स क्या क्या है उसके बारे में बात कर लेते हैं। आर एक्स एल है, Renault Kiger second base variant आप इसे बोल सकते हो। बात कर लेते हैं फीचर अपडेशन की, फीचर क्या क्या है इसके अंदर हमें अपडेट मिलते हैं। तो फ्रंट पे आ जाते हैं, रूफ रेल्स मिल जाते हैं ग्लोसी ग्रे कलर के, शार्क फिन एंटीना दिया हुआ है, कुछ इस तरह से बोनट व्यू आएगा, two wiper with single washer, कुछ इस तरह से बोनट व्यू आएगा, रेनो का लोगो, रेडर ग्रिल पे ब्लैक और गार्निश ट्रीटमेंट मिलेगा, डीआरएल्स मिल जाते हैं, इंडिकेटर और डीआरएल्स दोनों अलग हैं, इंडिकेटर के नीचे आपको डीआरएल्स के नीचे आपको इंडिकेटर मिलेंगे। यहाँ पे reflector base halogen headlamp unit मिलेगी, dual reflector base halogen headlamp unit इन्होंने दी हुई है। Lower grille matte black finish में मिलेगी। बाकी बम्पर का लोअर पार्ट पूरा ब्लैक में दिया हुआ और यहाँ से आप देखोगे कुछ पार्ट इस तरीके से निकला हुआ कि कोई अगर बॉन बम्पर पे आपको स्क्रैचेस वगैरह से ये गाड़ी बचाएगी। गाड़ी का फ्रंट पूरा आपके सामने है, फ्रंट चेकआउट कर सकते हो गाड़ी का। अब आ जाते हैं साइड प्रोफाइल पे, तो यहाँ आपको स्टील रिम्स मिलेंगे व्हील कैप के साथ, front disc rear drum brakes दिए हुए हैं, अच्छा टायर साइज मिल जाता, क्लैडिंग मिलेगी सराउंडिंग, फेंडर पे आपको ब्लैक पार्ट देखने के लिए मिलेगा। टायर साइज की बात करूं तो टायर साइज इसमें हमें मिलेगा एक सौ पचानवे अस्सी सोलह का, सोलह इंच का टायर इसमें दिया हुआ है, एक सौ अस्सी सोलह ये ना पंद्रह है, नहीं सोलह इंच का टायर इसके अंदर दिया हुआ है। क्लैडिंग सराउंडिंग मिलेगी, ओ आर बी एम आपको इलेक्ट्रिकली एडजस्टेबल मिलेंगे, रिएक्टेबल का ऑप्शन नहीं मिलता। यहाँ इंडिकेटर दिए हुए हैं, ब्लैक ओ आर बी एम मिलेंगे, glossy black with LED indicator. हाँ, ओ आर बी एम हमें इलेक्ट्रिकल एडजस्टमेंट मिलेगी, रिएक्टेबल नहीं मिलेंगे। ए पिलर बॉडी कलर है, बी और सी ब्लैक मिलेंगे, ब्लैक डोर हैंडल है, डोर हैंडल भी ग्लोसी ब्लैक दिए हुए हैं, डोर्स पे नीचे टेपिंग ब्लैक मिलेगी, रनिंग बोर्ड ब्लैक मिलेगा, रियर ड्रम ब्रेक्स है, इधर आपका फ्यूल लेड हो गया, 40 लीटर का फ्यूल लेड टैंक इसमें हमें मिल जाता। थोड़ी सी टेपिंग यहाँ भी मिलेगी। रियर लुक देखो, रियर कितना स्पोर्टी लुक है इस गाड़ी का इस सेगमेंट के अंदर। यहाँ LED based tail lamp unit दी हुई है, इंडिकेटर, रेनो की बैजिंग, kiger का बैजिंग की हुई है इन्होंने, और यहाँ रेनो की बैजिंग की हुई है, रेनो का लोगो। और यहाँ पे भाई कैमरा वगैरह तो नहीं दिया हुआ। तीन पार्किंग सेंसर्स पॉइंट के हुए हैं, दो रिफ्लेक्टर है, ब्लैक पार्ट मिलेगा रियर बम्पर का लोअर देखने के लिए। प्लेन विंडशील्ड मिलेगी, high mount stop lamp, sporty look में स्पॉइलर मिलेगा विद कुछ रफ लुक ऊपर, शार्क फिन एंटीना दिया हुआ है। वहीं ग्लोसी ब्लैक में डोर हैंडल्स, ओआरवीएम वगैरह मैं आपको दिखा चुका। ये तो हो चुका पूरा एक्सटीरियर। अब चलते हैं गाड़ी के इंटीरियर में। तो की दिखा दूं, कुछ इस तरह की मिलती है विद सेंटर लॉकिंग। एक की में आपको सेंटर लॉकिंग बटन्स मिलेंगे, रेनो का लोगो। दूसरी आपको डमी की मिलेगी, उसमें कोई बटन्स वगैरह नहीं मिलेंगे। यहाँ डोर ओपन कर लेते हैं, लाइट्स बंद कर देता हूँ, ये टू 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 करती रहेगी यार। पूरा ब्लैक बेस इंटीरियर है इसका, ग्लोसी ब्लैक का भी ट्रीटमेंट दिया हुआ है। ये लॉक अनलॉक के लिए डोर ओपनर, ये O R V M control unit है। चारों पावर विंडो मिलेंगी चाइल्ड लॉक के लिए। ये O R V M adjust करने के लिए है बस। ड्राइवर टीम एवरेस्ट हर टच में दिया हुआ। स्पीकर इसमें टोटल चार मिलेंगे हमें, वाटर वाटर स्पेस। यहाँ सेमी फैब्रिक सीट्स हैं एडजस्टेबल हेडरेस्ट के साथ, क्लच ब्रेक, एक्सीलेटर या हेडलाइट हाइट एडजस्ट करने के लिए चाबी की जगह, AC vent surrounding glossy black treatment दिया हुआ। और चलते हैं गाड़ी के अंदर। तो भाई ये देख लो interior Renault Kiger RXL second base variant का। कुछ इस तरह से स्टीयरिंग है, फ्लैट बॉटम थ्री स्पोक में दिया हुआ है, यहाँ रेनो का लोगो। टोटल दो एयरबैग्स मिल जाते हैं इसमें, ड्राइवर को ड्राइवर, थ्री स्पोक है, प्लेन है। स्टीयरिंग एडजस्टमेंट मिल जाती है, स्टीयरिंग टिल्ट मिलेगा, टेलीस्कोपिक नहीं है। तो भाई ये तो हो गई स्टीयरिंग एडजस्टमेंट। अब स्टीयरिंग देख लो, कोई रैप वगैरह नहीं मिलता, ग्रिप मिल जाती है, फ्लैट बॉटम स्टीयरिंग है थ्री स्पोक में, रेनो का लोगो, दो एयरबैग मिल जाते हैं। ये और है, यहाँ हेडलैम्प कंट्रोल है, यहाँ पे वाइपर कंट्रोल्स दिए हुए हैं। इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर कुछ इस तरह का मिलेगा डिजिटल। जो लेफ्ट में आपके रन कर रहे हैं आरपीएम्स हैं, fuel gauge, engine temperature gauge, और फीचर्स इसमें हमें रेंज मिल जाती है, इंस्टेंट किलोमीटर लीटर्स वगैरह देख सकते हैं, एवरेज वगैरह, फ्यूल यूज देख सकते हैं। यहाँ पे service interval, set tyre pressure monitor वगैरह मिल जाता है। ये आपका स्पीड मीटर, रेनो की बैजिंग मिल जाती है ऊपर। कुछ इस तरह से बोनट व्यू है, डैशबोर्ड व्यू भी देख सकते हैं आप, काफी बड़ा डैशबोर्ड व्यू मिल जाता है। प्राइस सेगमेंट के हिसाब से भाई गाड़ी की कीमत अपने आप को जस्टिफाई करती है कि किसी गाड़ी के अंदर हम बैठे हुए हैं। तो यहाँ पे देखोगे तो टू डी म्यूजिक सिस्टम है आर एक्स एल के अंदर, यहाँ ग्लोसी ब्लैक ट्रीटमेंट दिया हुआ ऊपर। ये ब्लूटूथ के थ्रू आप इसे कनेक्ट कर सकते हो। यहाँ पे ये इल्यूमिनेटेड कंट्रोल्स मिलेंगे इसमें लाइट्स के। यहाँ यूएसबी भी लगा सकते हो आप अपना, और ब्लूटूथ के through audio streaming, music streaming आप इसके अंदर कर सकते हो। दो एसी वेंट्स दिए हुए हैं यहाँ लॉक अनलॉक के लिए, ट्रैक्शन ऑन ऑफ के लिए, ये हजार लाइट के लिए कंट्रोल्स।
यहाँ पे मैनुअल एसी के कंट्रोल्स दिए हुए हैं, यहाँ जगह है, यहाँ स्पेस दिया हुआ है। पाँच गियर के साथ कुछ इस तरह का गियर लीवर मिलेगा। यहाँ स्टर हटा दिया, कुछ इस तरह का स्पेस मिलेगा आपको आर्म रेस्ट के अंदर। यहाँ इस स्लाइडेबल नहीं है बट आर्म रेस्ट के अंदर स्पेस आपको काफी बड़ा मिल जाता है। मैनुअल हैंड ब्रेक्स हैं, बाकी ये हज़ार लाइट वगैरह, traction on off, lock unlock के लिए ये सब चीजें मैं आपको दिखा चुका। यहाँ ग्लोब बॉक्स मिल जाएगा, काफी स्पेसियस ग्लोब बॉक्स दिया हुआ है। बाकी two D music system, bonnet view, price के अकॉर्डिंग भाई बहुत अच्छा लग रहा है देखने में। यहाँ I R B AIIMS दिए हुए हैं, manual dimming, white reading light दी हुई है, वेंटी मिरर वगैरह तो नहीं है बट सनवाइजर एडजस्टेबल मिलेंगे अच्छी क्वालिटी के साथ। यहाँ माइक्रोफोन दिया हुआ है, ये भी आपको यहाँ पे सनवाइजर मिल जाएगा, ये भी एडजस्टेबल है, बट टिकट होल्डर वगैरह कुछ नहीं दिया हुआ। यह तो हो चुका पूरा ड्राइवर फ्रंट। अब एसेसरीज मोड कर देते हैं इसका ऑफ और आ जाते हैं भाई गाड़ी से बाहर एक बार। तो यहाँ पैसेंजर डोर हम ओपन कर लेते हैं। पैसेंजर डोर ओपन करेंगे ग्लास अप डाउन करने के लिए। ग्लोसी ब्लैक ट्रीटमेंट है इस जगह भी। लॉक अनलॉक के लिए door opener, speaker, water bottle space दिया हुआ है इस जगह पे। यार हो जा कनेक्ट हो गया तो जूम नहीं हो रहा था। यहाँ एड ऑन हेड रेस्ट है, सीट एक ही दी हुई है सिंगल, एसी वेंट्स हैं, बारह वोल्ट का आउटपुट मिल जाएगा इस जगह पे आपको। रीडिंग लाइट भी एक ही है आगे, स्पेस अच्छा है भाई गाड़ी के अंदर, नो डाउट। पैसेंजर सीट पर भी मेन इसका रियर लुक काफ़ी अट्रैक्टिव लगता है मुझे। इलेक्ट्रिक बटन दिया हुआ बूट गेट खोलने के लिए, पार्सल ट्रे दी हुई है, चार सौ आठ लीटर का बूट स्पेस मिल जाता है इसमें हमें। और भाई यहाँ पे स्पेयर व्हील आपका और टूल्स आपके। तो ये तो हो चुका पूरा एक इंटीरियर। एक बार इंजन कैबिनेट ओपन कर लेते हैं इसका, मैं कह रहा था इंजन ओपन कर लेते हैं, यहाँ से इंजन कैबिनेट ओपन कर लेते हैं, आ जाते हैं सामने गाड़ी के। अब ये जैसे इसका बॉनट ओपन करेंगे, इंजन कैबिनेट ओपन करेंगे, यहाँ इंसुलेशन पैडिंग दी हुई है। इसमें हमें वन लीटर का एनर्जी पेट्रोल इंजन मिल जाता है जो कि पावर प्रोड्यूस करता है सेवेंटी वन बी एच पी की और टॉर्क जनरेट करता है नाइन्टी सिक्स न्यूटन मीटर्स का। नाइनटीन पॉइंट वन किलोमीटर पर लीटर की कंपनी माइलेज क्लेम कर रही है इसकी ए आर आई के अकॉर्डिंग। सेवन सिक्सटी फोर फुल टैंक पे गाड़ी आपका चल सकती है। इसमें हमें कैपेसिटी मिल जाती है चालीस लीटर का फ्यूल टैंक है, फोर हंड्रेड फाइव लीटर का बूट स्पेस है। तो भाई ये था आपका Renault Kiger R X L second base variant का इंटीरियर, एक्सटीरियर और इंजन स्पेसिफिकेशन दो हज़ार चौबीस के अंदर। गाड़ी के बारे में आपका क्या ओपिनियन है कमेंट बॉक्स में बताना, गाड़ी आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में बताना, अपना ओपिनियन देके जरूर जाना यार। इस प्राइस सेगमेंट पे हमें एक ऐसी गाड़ी मिल रही है, प्राइस मैंने वगैरह सारी डिटेल्स आपको वीडियो में बताई है, तो प्लीज़ अपना ओपिनियन देके जरूर जाना और गाड़ी आपको कैसी लगती है ये भी बताना पर्सनली, और ओपिनियन भी अपना देना। हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, जब तक टाटा बाय बाय, भारत माता की जय।